अपनी कक्षा के सभी लड़कियों का संग्रह तो यह समुच्चय में है, यह समुच्चय में है, समुच्चय में है, या लिख देंगे कि यह समुच्चय में है, क्योंकि यह सुपरिभाषित है। आपके क्लास में कितनी लड़कियाँ हैं उसको तो आप गिन सकते हैं ना। चलिए, लेखक मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखित उपन्यासों का संग्रह तो यह भी समुच्चय में होगा, क्योंकि इसकी भी आप गिनती कर सकते हैं कि मुंशी प्रेमचंद्र कितने उपन्यास लिखे थे, इसके बारे में आप बता सकते हैं। सभी समपूर्णांकों का संग्रह तो समपूर्णांक कौन कौन से होंगे आपको ये तो पता है ना, तो ये भी समुच्चय में है। क्यों? क्योंकि ये परिभाषित है। आप लिख सकते हैं कि समपूर्णांक जो होते हैं, है ना, समपूर्णांकों की बात करें सभी समपूर्णांक, तो आपका plus minus two, plus minus four, plus minus six, यही सब ना होते हैं समपूर्णांक। चलिए, किसी विशेष तल के सभी रेखाओं का संग्रह, तो ये भी आपका समुच्चय में है, क्योंकि किसी तल पर, किसी तल पर रेखाएँ का संग्रह ये किया जा सकता है, ये संग्रह हो सकता है, इसलिए यह क्या है, एक ये परिभाषित है, है ना, ये सुपरिभाषित है, इसलिए यह संग्रह में है, यह समुच्चय है। या लिख देंगे कि यह समुच्चय में है क्योंकि यह घटना क्या है आपकी परिभाषित है, सुपरिभाषित है। विश्व के सुंदर लड़कियों का संग्रह, तो ये समुच्चय में नहीं है। समुच्चय में इसलिए नहीं है कि कौन सी लड़की कितना सुंदर होगी इसका अनुमान आप नहीं लगा सकते, इसको आप नहीं बता सकते हैं। विश्व के विख्यात गणितज्ञों का संग्रह, तो इसका ये भी आपका समुच्चय में नहीं होगा, क्योंकि कौन सा गणितज्ञ कितना ज्यादा ज्ञानी है इसके बारे में आप नहीं अंदाजा लगा सकते हैं। अगला कह रहा है सौ से कम सभी प्राकृतिक संख्याओं का संग्रह, तो यह भी एक समुच्चय में है, लिख देंगे कि ये समुच्चय में है, क्योंकि आपको पता है कि सौ से कम प्राकृतिक संख्याएँ कौन कौन सी होती है और उसका संग्रह किया जा सकता है, ये समुच्चय में है। इस अध्याय में आने वाले प्रश्नों का संग्रह, तो इस अध्याय में कितने प्रश्न आने वाले हैं, इस एक्सरसाइज में कितने प्रश्न हैं, उसका संग्रह कर सकते हैं आप, उसकी गिनती कर सकते हैं, है ना, उसके बारे में आप बता सकते हैं। इस एक्सरसाइज में कितना क्वेश्चन आने वाला है उसके आप बारे में बता सकते हैं, ये सुपरिभाषित है, इसलिए यह भी समुच्चय में है। क्लियर हो गया। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो इसमें जो आपको बता रहे हैं ना स्टेटमेंट, वो आप लिख लीजिएगा, ठीक है। Question number.